नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना वायरस संक्रमण पर काबू पाने के लिए देश में दो वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए नियामकीय मंजूरी मिलने के बाद मोदी सरकार पूरे जोर शोर के साथ वैक्सीनेशन प्रोग्राम को अंतिम देने में जुट गई है। बता दें कि साल 2021 के शुरुआत में ही डीसीजीआई ने 3 जनवरी सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए नियामकीय मंजूरी प्रदान की है। इस बीच खबर यह भी है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन गुरुवार को राज्यों के हेल्थ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग करके तैयारियों का जायजा लेंगे। झारखंड में मुर्गे के व्यापार पर कड़ी नजर, बर्ड फ्लू का बढ़ा खौफ। झारखंड के जमशेदपुर में चार कौवों की मौत के बाद मुख्यमंत्री Hemant Soren सरकार के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि बर्ड फ्लू के चलते राज्य में अतिरिक्त एहतियात बरता जा रहा है। झारखंड को अलर्ट मोड में रहने का निर्देश दिया गया है। उन्होंने कहा है कि बृहद पैमाने पर समीक्षा के उपरांत और भी सुरक्षात्मक कदम उठाए जाएंगे। फिलहाल सीमा सील करने जैसी स्थिति नहीं है। सभी जिला उपायुक्तों को पैनी निगाह रखने का निर्देश दिया गया है। जमशेदपुर में चार कौवों की मौत, कृषि मंत्री ने दिए जांच के निर्देश। देश के कई राज्यों में बर्ड फ्लू के बढ़ते मामले के बीच झारखंड के जमशेदपुर में चार कौवों की मौत हो गई। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने जमशेदपुर में हुए कौवों की मौत की जांच के निर्देश पशुपालन सचिव को दिए हैं। बादल ने कहा कि टास्क फोर्स की टीम घटनास्थल पर गई थी। जिला पशुपालन पदाधिकारी ने जानकारी दी कि चार कौवों की मौत हुई है, जिसे रांची स्थित एलआरएस लैब में लाया जा रहा है। जांच के बाद ही पता चल पाएगा कि बर्ड फ्लू से मौत हुई है या नहीं। जेपीएससी परीक्षा में बड़ा बदलाव। झारखंड कैबिनेट ने बुधवार को झारखंड लोक सेवा परीक्षा नियमावली में संशोधन के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस संशोधन से पूर्व में हुई परीक्षाओं की विसंगतियों को दूर कर लिया गया है। बता दें, परीक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्यावन में बनी थी और इसमें कुछ संकल्पों के माध्यम से बीच-बीच में संशोधन भी हुए, लेकिन कहीं न कहीं गड़बड़ियां होती रही। हर परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों और सरकार को कोर्ट में जाना पड़ रहा था। फैसले की जानकारी देते हुए कार्मिक सह कैबिनेट सचिव अजय कुमार सिंह ने बताया कि हाई कोर्ट के निर्णयों के आधार पर भी इसमें बदलाव किए गए हैं। झारखंड मुखिया संघ की राज्यपाल से मांग। झारखंड प्रदेश मुखिया संघ ने बुधवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की और उनका ध्यान पंचायत चुनाव टलने से उपजने वाली विसंगतियों की ओर आकृष्ट कराया। संघ के प्रदेश अध्यक्ष विकास कुमार महतो के नेतृत्व में गए मुखिया संघ के प्रतिनिधियों ने इस संदर्भ में राज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा। कहा, गांव की सरकार की शक्तियां समाप्त होने के बाद राज्य में बिचौलिया संस्कृति हावी हो जाएंगी।
झारखंड के मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी पच्चीस हजार मिलेंगे। श्रम नियोजन एवं कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि अब मजदूरों को ले जाने वाली कंपनी से राज्य सरकार अपनी शर्त पर एमओयू करेगी। इसमें न्यूनतम मजदूरी पच्चीस हजार रुपये मासिक देने पर ही एमओयू होगा। बता दें, राजद कार्यालय में मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा कि सरकार संवेदनशील है। कोरोना संक्रमण काल में भी सरकार का प्रदर्शन बेहतर रहा। विकास कार्यों के अतिरिक्त दुमका व बेरमो उपचुनाव कराना सरकार की उपलब्धि रही। रांची के किशोरगंज चौक पर मुख्यमंत्री Hemant Soren का काफिला रोकने की कोशिश और उपद्रव की घटना के बाद सीएम का सुरक्षा घेरा मजबूत कर दिया गया है। बता दें, अब उनके कारकेट का नेतृत्व डीएसपी यातायात कर रहे हैं। पहले कारकेट का नेतृत्व एक इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी करते थे। पूर्व में सीएम को दो बार जान से मारने की धमकी भरा ईमेल मिलने के बाद उनके आवास पर भी अतिरिक्त बल तैनात कर दिया गया था। बता दें, वर्तमान में भी सीएम आवास का सुरक्षा घेराव मजबूत कर दिया गया है ताकि विधि व्यवस्था संबंधित कोई परेशानी सामने न आए। किसान का बेटा हूं, जान दे दूंगा लेकिन बेईमानी नहीं करूंगा, मंत्री। इंडोर स्टेडियम में जिला स्तरीय किसान मेला सह कृषि प्रदर्शनी का आयोजन बुधवार को हुआ। उद्घाटन मुख्य अतिथि कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने किया। मौके पर मंत्री बादल ने कहा कि किसान हमारे भाग्य विधाता हैं। उन्होंने कहा कि किसान का बेटा हूं, किसानों का दर्द समझता हूं। कोरोना काल में हेमंत सरकार के सरकार ने हवाई चप्पल वाले मजदूरों को हवाई जहाज से लाने के कार्यों का सराहना किया। कृषि मंत्री ने कहा कि किसान वोट बैंक नहीं, किसान मेरा परिवार है। कहा कि किसानों को सम्मान देने का कार्य किसान का बेटा करेगा। उन्होंने किसानों को भरोसा दिलाते हुए कहा कि जान दे दूंगा लेकिन आपसे बेईमानी नहीं करूंगा। झारखंड में बुधवार को एक सौ चौरानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से 104, बोकारो से 15, चतरा से एक, देवघर से एक, धनबाद से 17, पूर्वी सिंहभूम से 15, गढ़वा से 6, गिरिडीह से एक, गोड्डा से एक, गुमला से 4, Hazaribag एक, खूंटी एक, कोडरमा पाँच, लातेहार दो, लोहरदगा एक, पलामू पाँच, रामगढ़ नौ, पश्चिमी सिंहभूम चार मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में कोरोना से दो मरीज की मौत हुई है, जो रांची और धनबाद से शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार चालीस है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस चौदह सौ उनचास है। भारत में बीस हज़ार चार सौ साठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पचास हज़ार तीन सौ बहत्तर है। भारत में कुल एक्टिव केस दो लाख पच्चीस हज़ार एक सौ उन्नीस है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत शिक्षा विभाग को मिली मिनी बस। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को नीति आयोग भारत सरकार के आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत जिला प्रशासन द्वारा खरीदी गई मिनी बस को शिक्षा विभाग खूंटी को सौंपा। बता दें, इस बस का वैसे स्कूली बच्चों जो वाहन के अभाव में अपने घर से स्कूल आने जाने में असमर्थ है को स्कूल लाने व घर तक पहुंचाने के उपयोग में लाया जाएगा। बता दें, नीति आयोग भारत सरकार के आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत योजनाओं के संचालन में खूंटी जिला को तीन करोड़ की राशि पुरस्कार के रूप में नीति आयोग भारत सरकार द्वारा प्राप्त हुई थी।
मुंह छिपाकर दूसरी गली से न भागे मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी। भारतीय जनता पार्टी रांची महानगर के तत्वाधान में बुधवार को राज्यपाल भवन के समीप राज्य में बढ़ती आपराधिक घटनाओं, खासकर दुष्कर्म व हत्या के विरोध में पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं ने धरना दिया। बता दें, बाबूलाल मरांडी ने सरकार को चेताते हुए कहा कि मुख्यमंत्री को जनता का दर्द समझना पड़ेगा। राज्य में हो रहे अपराध और दुष्कर्म की घटनाओं से परेशान होकर जनता अपनी बातें मुख्यमंत्री तक पहुंचाने की कोशिश करेगी, उन्हें सुनना पड़ेगा, न कि मुंह चुराकर दूसरी गली से छिपकर निकल जाए और पूरे पुलिस तंत्र का इस्तेमाल भाजपा कार्यकर्ताओं के खिलाफ करे। फसल बीमा के बदले किसान राहत योजना मंत्री। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि अब झारखंड में फसल बीमा के बदले किसानों के लिए वैकल्पिक किसान राहत योजना से राहत दी जाएगी। इसके लिए सरकार ने 100 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। किसान राहत योजना शीघ्र प्रारंभ की जाएगी। इस योजना के शुरू होने से किसानों को बीमा कंपनियों पर निर्भर नहीं रहना होगा। कृषि मंत्री ने कहा कि किसानों के कल्याण के लिए हेमंत सरकार कई नई योजना तैयार कर रही है, जिन्हें शीघ्र धरातल पर उतारने की पहल होगी। ओरमांझी थाना क्षेत्र के साईनाथ यूनिवर्सिटी के पीछे जीराबाद टोली में मिले युवती की सिरकटी शव बरामदगी मामले सुलझने के बजाय उलझता ही जा रहा है। बीते मंगलवार को सदर थाना क्षेत्र के चेशायर होम रोड की रहने वाली महिला ने ओरमांझी में मिले सिर कटी शव को अपनी बेटी का बताया था। बता दें, अब महिला की बेटी जीवित मिल गई है। वह रांची में ही किराए के घर में छुप कर रह रही थी। हिरासत में लिए गए प्रेमी ने पूछताछ में मामले का खुलासा कर दिया है। झामुमो कार्यकर्ताओं ने फूका भाजपा नेताओं का पुतला। मुख्यमंत्री के काफिले पर हुए हमले के विरोध में झामुमो कार्यकर्ताओं ने बुधवार को पार्टी के जिला अध्यक्ष जुमेर अहमद के नेतृत्व में भाजपा नेताओं का पुतला दहन किया। मौके पर जुमेर अहमद ने कहा कि हेमंत सरकार राज्य में विकास कार्य कर रही है, यह बात भाजपा को सहन नहीं हो रही। विकास कार्यों को बाधित करने के लिए भाजपा लगातार अलोकतांत्रिक ढंग से सरकार को बदनाम करने का प्रयास कर रही है। झारखंड इस्पात के 450 मजदूर हड़ताल पर। रामगढ़ जिले के हेसला स्थित झारखंड इस्पात प्राइवेट लिमिटेड और झारखंड इंडक्शन प्लांट के लगभग 450 मजदूर बुधवार से हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें, इससे झारखंड इस्पात फैक्ट्री का काम ठप हो गया है। मजदूरों ने अपनी सत्रह सूत्री मांगों को लेकर फैक्ट्री गेट के समक्ष जमकर नारेबाजी की। बिजली के मसले पर समझौता से झारखंड अलग हो गया है। अब आरबीआई सीधे पैसा नहीं काट पाएगा। अब सरकार बिजली खरीद कर भुगतान करेगी। बुधवार को झारखंड कैबिनेट की बैठक में यह निर्णय लिया गया। बता दें, मंत्रालय भवन में हुई बैठक में कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। मुख्यमंत्री Hemant Soren बैठक की अध्यक्षता में हुई बैठक में कई मंत्री व विधायक मौजूद रहे। बताया गया कि बारह प्रस्ताव कैबिनेट से पारित किए गए हैं।
स्वास्थ्य सचिव के बयान पर मंत्री गंभीर। स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी के द्वारा डॉक्टरों पर की गई टिप्पणी के मामले को झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने गंभीरता से लिया है। पूरे मामले पर स्वास्थ्य सचिव को शो काज किया जाएगा। दरअसल इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और झारखंड हेल्थ सर्विसेज का संयुक्त प्रतिनिधिमंडल बुधवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से मिला और उन्हें स्वास्थ्य सचिव के मामले से अवगत कराया गया। फिजिकल कोर्ट की मांग। रांची सिविल कोर्ट के अधिवक्ताओं ने फिजिकल कोर्ट खोलने की मांग को लेकर बुधवार को कोर्ट के मुख्य द्वार पर प्रदर्शन किया। इस मौके पर झारखंड राज्य बार काउंसिल के सदस्य सह मीडिया संयोजक संजय कुमार विद्रोही ने कहा कि नौ महीने से ज़्यादा समय बीत गया है, लेकिन अभी भी फिजिकल कोर्ट नहीं खुले हैं। इसी वजह से अधिवक्ताओं की आर्थिक हालात काफ़ी खराब हो गई है। माओवादियों ने पुलिस मुखबिर बता तीन ग्रामीणों को पीटा। गढ़वा जिले के भंडरिया थाना क्षेत्र के रामर गांव के बहेरा खां टोला में मंगलवार की रात माओवादियों के एक दस्ते ने गांव के तीन लोगों को लाठी डंडे से पीटकर गंभीर रूप से घायल कर दिया। बता दें, माओवादियों ने गांव में करीब तीन घंटे तक उत्पात मचाया। संविदा पर काम करने वालों को जल्द मिल सकती है खुशखबरी। झारखंड में राज्य सरकार के अलग अलग दफ्तरों में संविदा कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वाले कर्मियों की मांग जल्द पूरी हो सकती है। उनके नियमित करने की खुशखबरी संभव है कि नए साल में मिल जाए। बता दें, इस मामले में विकास आयुक्त ने आम बैठक की है। ऐसे में नियमित करने वाली कमेटी की ओर से तमाम सरकारी कार्यालयों में काम कर रहे संविदा कर्मियों की पूरी प्रोफाइल तलब की गई है। सिमडेगा के साइबर कैफे से चौरानवे हजार का रेल टिकट बरामद। सिमडेगा के बानो पोस्ट की आरपीएफ और सीआईडी ने हिंदुस्तान सेल्स साइबर कैफे में छापेमारी कर रेलवे के टिकट की कालाबाजारी करने के मामले में कैफे के मालिक को गिरफ्तार किया है। बता दें, कैफे के मालिक राजेश कुमार को गिरफ्तार कर उसे बानो लाया गया। आरपीएफ के अधिकारियों ने बताया कि साइबर कैफे से कुल चौरानवे हजार आठ सौ चौरासी रुपये की कीमत के टिकट बरामद हुए हैं। आत्महत्या रोकने के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। आत्महत्या के मामलों की रोकथाम के लिए रांची जिला प्रशासन ने पहल करते हुए हेल्पलाइन नंबर की शुरुआत की है। केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान रांची के सहयोग से शुरू किया गया यह हेल्पलाइन नंबर 24 घंटे कार्य करेगी। बता दें, उदास अवसादग्रस्त लोग हेल्पलाइन नंबर तिरानवे चौंतीस इक्यानवे पचास तिरपन और तिरानवे चौंतीस इक्यानवे पचास छियालीस पर कॉल कर निःशुल्क सलाह ले सकते हैं। डब्लू सिंह गिरोह के तीन अपराधी गिरफ्तार। मेदिनीनगर शहर में अपराधियों द्वारा जबरन जमीन हथियाने वालों पर पुलिस कप्तान संजीव कुमार ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बता दें, बुधवार को पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर अपराधी डब्लू सिंह व राजू तिर्की गिरोह के तीन सक्रिय सदस्य गिरफ्तार किए गए हैं, जबकि एक सदस्य मौके से भागने में सफल रहा। पुलिस उसकी तलाश कर रही है।
8 जनवरी से देश भर के साधु संतों का रजरप्पा में होगा जुटान। झारखंड के रामगढ़ जिला अंतर्गत प्रसिद्ध सिद्धिपीठ रजरप्पा मंदिर में 8 जनवरी 2021 को देश भर के लगभग 250 साधु संत पहुंचेंगे। यह कार्यक्रम अखिल भारतीय शांति प्रतिष्ठान के बोरिया बाबा के आश्रम में संपन्न होगा। यहाँ साधु संत विश्व कल्याण और सुख शांति व समृद्धि के लिए मां छिन्नमस्तिका देवी की पूजा अर्चना करेंगे। बता दें, 8 जनवरी 2021 से लेकर 10 जनवरी 2021 तक तीन दिवसीय भव्य कार्यक्रम होगा। अखिल भारतीय कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पश्चिम बंगाल इलेक्शन कैंपेन मैनेजमेंट के लिए तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। इसमें झारखंड कांग्रेस के विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का नाम शामिल है। बता दें, आलमगीर आलम को संगठनात्मक कार्य क्षमता, कला एवं भाषा के द्वारा जनता को अपनी ओर आकृष्ट करने की खूबी को देखते हुए इनको बंगाल इलेक्शन की बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। धन्यवाद।